तो आज हम बात करेंगे डाइवर्स लेने का सबसे बेस्ट ग्राउंड कौन सा है अगर किसी को डाइवर्स की खुजली है हजबेंड को और वो चाता है कि उसको डाइवर्स मिल जाए आसानी से और वो डूंड रहा है कि सबसे बेस्ट ग्राउंड कौन सा है डाइवर्स तो य सब किताब वाली बात है क्योंकि जो लौ मना था 1955 में बना था उस टाम होता था क्यों अब होता तो अब यह लेकिन प्रूफ करना बड़न हो जाता है अगर सब किसी के साथ क्रेलिटी मार पीठ हो गई या गाली गलूस कर दी तो उसके बेस पर एक दम थोड़ी आपको कोट ड दोगे अप चैड दोगे बस यह दीखा दोगे क्लिए तो इस से पर उफ कि होगा न कि अटल्री है हालागि आपको पता है कि वों अटल्री यह टों आप मिंढ़ इस छो खन आइन सबस्록 आप्की वाइफ चली गई ठीड है और आपने section 9 किया और फीर भी नहीं आती decree आपके faver में हो गई और फीर भी वो आपके पास नहीं आती है तो एक साल के बाद यनिकि degree pass हो गई आपके पास section 9 की और degree pass होके एक साल हो गया फीर भी wife नहीं आती यालिकि जो फिर प्रियर्ड है होना ही चाहिए तो फिर बाद में आप इस चीज़ को ग्राउंड बना सकते हो कि भी section 9 करने के बाद डिग्री पास होने के एक साल बाद भी wife नहीं आई तो इस चीज़ को ग्राउंड बना के आप divorce ले सकते हो और ये सबसे बेस्ट ग्राउड होता है, डाइवर्स के लिए, सिमिलरली वाइफ के लिए भी है, वाइव भी कर जाती है, अगर सपोज वाइफ सक्सर नाइं डालती है, और हजबन उसको रखना नहीं है, या फिर लेने नहीं आता है, और डिक्री पास कर देता है, एक साल तक तो वाइब भी उसको ग्राउड बना सकती है, कि भी ये मिरे को रखी नहीं रहे, तो मैं इस चीज़ को ग्राउड बना के मुझे डाइवर्स दिया जाए, अब ये हर किसी के लिए अपलाई नहीं है, बस उनके लिए अपलाई है, जिनका सेक्सर नाइं चल रहा है, और सेक तक को जो बैस्ट है वो ये ही है, सक्सर नाइन के बाद भी लिक्री पास होने के बाद भी नहीं रखता है, हजबेंड या वाइफ, तो इस चीज़ को अपराउड बना के डाइवर्स ले सकते हो, ओके, स्वायोग, इसक्लियर, बाई